बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपका teacher Shahbaz. Welcome to our class. आज हम Mathematics Grade 6 unit 1, उसका जो हमारा एसएलओ है यानी जो टॉपिक है वो हमारा HCF है। आज के इस लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले, HCF। HCF आपका क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। आज के इस लेक्चर में पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स के दो मेथड हैं। फर्स्ट आपका जो है वो प्राइम फैक्टराइजेशन है और सेकंड क्या है हमारा डिवीजन मेथड। तो हम इसके अंदर डिवीजन मेथड को भी पढ़ेंगे और साथ ही हम प्राइम फैक्टराइजेशन से भी HCF निकालेंगे, नंबर्स का कैसे निकाला जाता है। तो आए स्टूडेंट्स देखते हैं what is HCF। HCF students highest common factor. अब पहले तो उसकी नेम से ही है कि कॉमन फैक्टर। अब दो नंबर हैं या दो से ज़्यादा है, हमने उसमें से कॉमन फैक्टर को निकालना है। तो इसमें हम जितने भी नंबर्स होंगे सबसे पहले उनको क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर्स के अंदर उनकी यानी प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे और then उनमें से जो कॉमन फैक्टर्स होंगे उनको हम मल्टीप्लाई कर लिया करेंगे। यही हमारा HCF होगा। जैसे कि डेफिनेशन में मैंने लिखा भी है, HCF और highest common factor is the greatest number which divide each of two or more number. अब बड़ी इंटरेस्टिंग डेफिनेशन है कि इसमें हम कह रहे हैं कि जो आपका HCF है बेसिकली वो क्या है, ग्रेटेस्ट नंबर है which divides each of two or more number. यानी चाहे तो आपके दो नंबर हैं, उनमें से हमने एक ऐसा नंबर ढूंढना है जो सब बड़ा नंबर हो बट उन दोनों नंबर्स को क्या हो, डिवाइड करता हो। मैं अभी एग्जांपल भी आपको देता हूँ। और अगर दो से ज़्यादा नंबर हैं तो ऑन the same line हमने एक नंबर ढूंढना है जो तमाम नंबर्स को क्या हो, डिवाइड करता हो, but that number is the greatest number होना चाहिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ एक नंबर मेरे पास थ्री है और दूसरा मेरे पास नंबर क्या है, सिक्स है। ये मेरे पास दो नंबर है। अब मैंने ये देखना है कि कौन से दो नंबर, कौन सा मैं एक नंबर लूँ जो इन दोनों नंबर को क्या करे, डिवाइड करे। अब स्टूडेंट्स सबसे पहले वन भी इसको डिवाइड करता है दोनों नंबर्स को, यस। थ्री को भी डिवाइड करता है, सिक्स को भी डिवाइड करता है। अगर मैं टू की बात करूं तो सिक्स को टू जो है वो डिवाइड करता है बट थ्री को डिवाइड नहीं करता। अगर मैं थ्री की बात करूं तो three is number which divide three and also divide the six. तो ये नंबर जो थ्री है ये दोनों नंबर्स को क्या करता है, डिवाइड करता है, बट वन जो है वो डिवाइड करता है but that is the smaller number, but three is the greatest number जो कि दोनों नंबर थ्री और सिक्स को क्या कर रहा है, डिवाइड। तो इसलिए इस एग्जाम्पल के अंदर जो कि हमारे नंबर थ्री एंड सिक्स है, इसके अंदर हमारा HCF क्या होगा, थ्री। Because ये ऐसा नंबर है, ग्रेटर नंबर है जो हमारा क्या कर रहा है, दोनों नंबर थ्री एंड सिक्स को डिवाइड कर रहा है। अगर फॉर एग्जांपल इसके साथ एक नंबर मैं नाइन ले लूँ और अब हमारे नंबर क्या हो गए, थ्री।
इसमें भी 3 आपका 3 को भी डिवाइड कर रहा है, 6 को भी डिवाइड कर रहा है, 9 को भी डिवाइड कर रहा है, but that is the greatest number, so that's why इसको हम क्या कहेंगे, ये हमारा क्या है, एचसीएफ है, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। एग्जाम्पल है स्टूडेंट्स, इसी तरह यानी जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई है, तो फर्स्ट एग्जाम्पल हम प्राइम फैक्टराइजेशन से देखेंगे कि एचसीएफ कैसे फाइंड आउट करना है। तो एग्जाम्पल हमारी ये है कि हम 12 और 36 का क्या फाइंड आउट करना चाहते हैं, एचसीएफ, यानी find HCF of 12 and 36, यानी ये हमारे दो नंबर हैं, इनमें से हम एक नंबर ढूंढना चाहते हैं जो दोनों नंबर्स को डिवाइड करे, और लेकिन वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर नंबर। अब स्टूडेंट सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन 12 की, अगर मैं 12 की बात करूं तो 2 पे डिवाइड होता है, यस, तो आंसर is 6, again 2 पे डिवाइड हो आंसर is 3, और 3 जो है अगेन हम डिवाइड करेंगे तो स्टूडेंट्स 3 पे आंसर हमें क्या मिला, 1। तो ये इसकी क्या होगी, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब ये भी देखना है कि प्राइम फैक्टराइजेशन स्टूडेंट्स कैसे हमने फाइंड आउट करनी है। यहाँ प्राइम नंबर होने चाहिए, जैसे हमारा 2 है और 2 है, अगेन 3 है, तो प्राइम नंबर पे ही हमने देखना है कि जो गिवन नंबर है यानी जो हमारा क्वोशेंट है क्या वो डिवाइड होता है या नहीं होता। तो ये इसके क्या हो गया, प्राइम फैक्टर। अगर मैं 36 की बात करूं तो ये भी क्या है, 2 पे डिवाइड होता है, ऑन the same line 2 पे डिवाइड हुआ आंसर 18, 18 को अगेन से 2 पे डिवाइड किया आंसर इज 9, और then हम 9 जो है वो 3 पे डिवाइड होता है, इस लिहाज से 3 और 3 अगेन 3 पे डिवाइड करें आंसर इज 1। तो ये इसके क्या हो गए, प्राइम फैक्टर, यानी ये मेथड जो है ये क्या कहलाता है, प्राइम फैक्टराइजेशन कहलाता है। ये देखिए स्टूडेंट्स, मैंने ये लिखा प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 36। 36 की अगर मैं बात करूं तो 2, 2, 3 एंड 3, तो मैंने ये लिखा है 36 is equal to 2 multiply 2 multiply 3 multiply by 3। On the same line 12 जो है इसके मैंने प्राइम फैक्टर लिखे जो कि 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई बाय 3 है। और कॉमन फैक्टर्स की अगर मैं बात करूं तो स्टूडेंट्स देखें इनमें से हमारा ये भी कॉमन है और 2 अगेन से हमारा कॉमन है और 3 भी क्या है हमारा कॉमन है, इसलिए जो कॉमन फैक्टर है वो क्या है हमारा 2, 2 एंड 3। तो मैंने आपको बताया है कि कॉमन फैक्टर्स का ही प्रोडक्ट लेना, जितने भी नंबर्स हैं वही हमारा क्या कहलाता है, एचसीएफ। तो एचसीएफ स्टूडेंट्स क्या होगा, जो कॉमन फैक्टर है इनका हमने क्या ले लिया, प्रोडक्ट। जब 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 करें आंसर will be 12। तो सो इन दोनों नंबर जो कि हमारा 12 है और 36 के इसकी एचसीएफ की बात करेंगे तो वो हमारा क्या है, 12 है। अब स्टूडेंट्स एक और भी बात है, अब देखें सिंपली 12 एक नंबर है जिसको मैं डिवाइड 12 पे करूं और 36 को मैं अगर 12 पे डिवाइड करूं तो इससे बड़ा कोई नंबर नहीं मिलता जो 12 और 36 दोनों को डिवाइड करता है। तो इसलिए that is the greatest number जो दोनों नंबर यानी 12 और 30, 36 को डिवाइड करता है। सो that is आपका क्या होगा, एचसीएफ।
नेक्स्ट हमारा जो है एग्जाम्पल इसी मेथड की है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से ही। मैंने प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं निकाली, बट, अ, मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया इसमें। अब देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा नंबर है 120। 120 के मैंने प्राइम फैक्टर जिस तरह प्रीवियस एग्जांपल के अंदर मैंने फाइंड आउट किया स्टूडेंट्स, तो ऑन the same line हम क्या कर रहे हैं, इसके भी प्राइम फैक्टर्स निकाले। 120 के 2 2 3 3 2 2 3 एंड 5, और अगेन नंबर हमारा क्या है 180। 180 के प्राइम फैक्टर हमारा क्या है 2 2 3 3 एंड 5। अब इनमें से हमने कॉमन फैक्टर देखने हैं, तो हमारे कॉमन फैक्टर्स क्या हैं, 2 है और देन 2 है और देन हमारा क्या है 3 है और देन 5 है। तो इन्हीं कॉमन नंबर्स को ही हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई। तो यही हमारा क्या हो जाएगा एलसीएम। तो स्टूडेंट्स ये कॉमन फैक्टर्स हमारे और एचसीएफ कॉमन फैक्टर्स का क्या होगा प्रोडक्ट। अगर मल्टीप्लाई करें 2 into 2 into 3 into 5 तो आंसर इज 60। तो इसलिए अगर नंबर 120 और 180 की बात करें तो एक नंबर ऐसा है जो कि 60 है, that is the greatest number जो कि दोनों 120 को भी डिवाइड करता है और 180 को भी हम वैसे भी देख सकते हैं, तो 60 आप 120 को डिवाइड करता है और 180 को भी 60 डिवाइड करता है, तो that is the greatest number, so that is LCM of that, uh, these two numbers. Next जो हमारा मेथड है, जैसे कि मैंने बताया है कि हमारा नेक्स्ट जो होगा वो एचसीएफ है बाय डिवीजन मेथड, यानी दो मेथड हमने पढ़ने थे, फर्स्ट हमने पढ़ लिया प्राइम फैक्टराइजेशन, तो सेकंड इज डिवीजन मेथड। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं डिवीजन मेथड को। अब सिंपली मैंने ये लिखा है कि फाइंड एचसीएफ ऑफ 30 एंड, uh, 42, यानी 30 एंड 42 का हम क्या करना चाहते हैं, एचसीएफ निकालना चाहते हैं, बट कैसे, uh, जो है डिवीजन मेथड से। अब इनमें से सिंपली स्टूडेंट्स आपने क्या करना होता है, ये देखना होता है कि दोनों नंबर में से बड़ा नंबर कौन सा है। एक नंबर हमारा क्या है 30, दूसरा 42 है, तो 42 is the greatest number, और 42 को ही हमने क्या करना है, बीच में रखना है और 30 पे क्या करना है, डिवाइड। 42 को बीच में रखे, 30 पे डिवाइड करें तो 31 ज़र 30, 42 में से 30 को अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर विल बी 12। अब जो आपका रिमाइंडर बचेगा, जो प्रीवियस आपका डिवाइजर होता है उस पे क्या कर देना होता है, डिवाइड कर देना होता है, राइट। अब हमारा क्या है, 30 को बीच में रखें और देन 12 पे डिवाइड करें, 12 टू ज़ार ट्वेंटी फोर, 30 में से 24 को सब्ट्रैक्ट किया, आंसर इज 6। अब प्रीवियस आपका डिवाइजर जो है वो 12 है, तो 12 को क्या है 6 पे अगेन से डिवाइड किया। ये प्रोसेस तब तक जारी रखना होता है जब तक कि हमें रिमाइंडर क्या ना मिल जाए, 0। अगर मैंने 12 को बीच में रखा, 6 पे डिवाइड किया तो 6 टू ज़ार ट्वेल्व, 12 को 12 में से सब्ट्रैक्ट किया, आंसर है 0। अब हमें रिमाइंडर क्या मिल गया, 0। तो स्टूडेंट्स वो जो आपका डिवाइजर होता है जिस पे हमें क्वोशेंट क्या मिल जाता है एंड पे 0, वही हमारा क्या होता है, एचसीएफ इन दोनों नंबर्स का। 30 एंड 42 का HCF according to this method क्या होगा, 6। 6 आंसर है। अगर स्टूडेंट आप देखें तो 6 जो है वो 30 को भी डिवाइड करता है, 42 को भी डिवाइड करता है। अब इसके अलावा कोई और ग्रेटर नंबर नहीं है जो 30 एंड 42 दोनों को क्या करता हो, डिवाइड, इसलिए हमारा एचसीएफ क्या होगा, 6। अब नेक्स्ट कुछ ट्रिक्स भी हैं और इजी मेथड भी हैं और, अ, ये भी अभी देखते हैं। अब first of all, if smaller number is factor of other then HCF is the smaller number. बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि अगर हमारे पास कोई दो नंबर हैं या दो से ज़्यादा भी हैं तो जो स्मॉलर नंबर है वो बाकी जितने भी नंबर्स हो उनका क्या हो, अगर वो फैक्टर है तो वही स्मॉलर नंबर ही हमारा क्या होगा, एचसीएफ होगा। जैसे कि एग्जांपल में मैंने ये लिखा कि एक हमारा नंबर क्या है 4 एंड सेकंड इज 12। अगर मैं 12 के फैक्टर की बात करूं तो उसमें 4 है, यानी 4 के मल्टीपल में क्या आता है 12। तो इस लिहाज से 4 is the smaller number but greater number is the multiple of 4, तो सो एचसीएफ हमारा क्या हो जाएगा 4। इस तरह आप और भी बहुत सारी एग्जाम्पल ले सकते हैं। यहाँ फॉर एग्जाम्पल हमारा, अ, कोई और 20 नंबर भी साथ होता, 3 नंबर भी होते, तो अगेन से क्या है, अ, 4 जो है वो 12 को डिवाइड करता है, 20 को भी करता है, तो smallest number is 4, so that's why 4 is HCF. Next, अगर दोनों नंबर हमारे क्या हो, prime, if both number are prime then HCF is 1, because अगर दोनों नंबर प्राइम है तो there is no common factor between these two number except 1, तो सो दैट्स वाई इसका एचसीएफ क्या होगा 1। जैसे कि एग्जांपल में मैंने दो प्राइम नंबर लिए, one of them is 5, second is 3, तो both are prime number, there is no common factor other than 1, तो सो इसका एचसीएफ हमारा क्या है 1 है। जितने मर्जी आप बड़े नंबर ले लें, फॉर एग्जांपल 11 की बात कर रहे हैं, 17 की बात कर रहे हैं, तो इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, इसलिए इनका एचसीएफ भी क्या होगा 1। शर्त यह है कि दोनों नंबर क्या होने चाहिए, प्राइम होने चाहिए, या अगर एक प्राइम है दूसरा प्राइम नहीं भी है, कंपोजिट भी है, तो then भी उनमें से कोई कॉमन फैक्टर इस तरह नहीं आता। स्टूडेंट्स, इसी लेक्चर के साथ हमारा जो रिसोर्सेज हैं उनमें से फर्स्ट थिंग इज, uh, हमारी Worksheet है, and second is Question bank, और third one is, uh, Lesson Plan, and fourth one is हमारा PowerPoint Presentation जो कि मैं लेक्चर आपको डिलीवर कर रहा हूँ। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा लेक्चर। I hope so कि आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।